औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर नाइन के अंदर हम कम्युनिकेशन का सेकंड हिस्सा सेंसरी रिसेप्शन को जो है वो डिस्कस करेंगे और हमारे सिलेबस में मौजूद जितने भी सेंसरी रिसेप्शन के हवाले से टॉपिक हैं उनको हम कवर करेंगे। तो सबसे पहले है कीमो रिसेप्शन। अब बेसिकली एनिमल किंगडम के अंदर जो मोस्ट ओल्ड और मोस्ट यूनिवर्सल जो सेंस कंसीडर की जाती है वो एक्चुअल में कीमो रिसेप्शन है। कीमो रिसेप्शन से मुराद ये है कि केमिकल्स को डिटेक्ट करना और जो रिसेप्टर्स इसमें इन्वॉल्व होंगे उनको हम कीमो रिसेप्टर्स कहते हैं। इवन कि अगर हम सिंगल सेल प्रोटोजोआ की भी एग्जांपल लेते हैं तो वो उसके अंदर भी एक केमिकल सेंस मौजूद होती है, मतलब वो अपने बिहेवियर के मुताबिक एसिड, बेसिस और साल्ट्स वगैरह को डिटेक्ट करता रहता है। और कुछ केमिकल्स तो ऐसे होते हैं जो प्रीडेटरी सिलिएट्स को उनके प्रे तक जो है वो ले जाते हैं। अगर हम एक स्टेप फॉरवर्ड अब मूव करें तो हम इनवर्टिब्रेट्स को जो है वो डिस्कस करेंगे। एक्वेटिक इनवर्टिब्रेट्स मतलब ऐसे इनवर्टिब्रेट्स जो पानी के अंदर मौजूद होते हैं। जब हम उनकी बॉडी को देखते हैं तो उनकी बॉडी के ऊपर छोटे छोटे पिट्स, डिप्रेशन या छोटे गड्ढे जो है वो मौजूद होते हैं और उन पिट्स के अंदर, उन डिप्रेशंस के अंदर, उन गड्ढों के अंदर कीमो रिसेप्टर्स जो है वो मौजूद होते हैं। पानी के अंदर मौजूद केमिकल्स जैसे ही पानी के साथ उन पिट्स के साथ टकराते हैं, डिप्रेशंस के साथ टकराते हैं, तो वो जो कीमो रिसेप्टर्स हैं वो उन केमिकल को सेंस करते हैं और उसके मुताबिक फिर वो इनवर्टिब्रेट जो अपना बिहेवियर शो करता है। फॉर एग्जांपल अगर हम आर्थ्रोपोड्स की बात करते हैं तो इनके अंदर कीमो रिसेप्टर्स जो हैं वह एंटीना, माउथ पार्ट्स और इनकी जो लेग्स होती हैं उसके ऊपर जो हॉलो हेयर्स मौजूद होते हैं, मतलब अगर आपने कॉकरोच देखा हो तो उसके कॉकरोच के अगर लेग देखें तो उसके ऊपर छोटे छोटे बालों की तरह के स्ट्रक्चर होते हैं, तो वो भी कीमो रिसेप्शन के अंदर जो है वो हेल्प करते हैं। और ये जो सारे कीमो रिसेप्टर्स हैं ये इनके लाइफस्टाइल के मुताबिक होते हैं, मतलब जिस तरीके का भी इनवर्टिब्रेट का लाइफस्टाइल होगा उसके मुताबिक उसके ऊपर जो है वो कीमो रिसेप्टर्स जो है वो मौजूद होते हैं। इवन के कुछ जो कीमो रिसेप्टर्स हैं वो ह्यूमिडिटी को डिटेक्ट करने में, मतलब हवा के अंदर नमी कितनी है, पीएच के हिसाब से अपने प्रे को, शिकार को डिटेक्ट करने के लिए, फूड को रिकॉग्नाइज़ करने के लिए और इवन के अपने मेट को ढूंढने के लिए भी जो है वो इस्तेमाल की जाते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर बड़ी इंटरेस्टिंग एग्जांपल है कोट की गई है सिल्क वर्म की। सिल्क वर्म का साइंटिफिक नेम है बॉम्बिक्स मोरी। अब ये जो बॉम्बिक्स मोरी है इसमें बताया जाता है कि जो फीमेल होती है वो एयर के अंदर एक केमिकल जो है वो प्रोड्यूस करती है और उस केमिकल का नाम है बॉम्बिकोल। अब बताया जाता है कि अगर मिलियन मालिक्यूल एयर के हों और उसमें सिर्फ एक मालिक्यूल बॉम्बिकोल का हो तो उसका जो मेल होता है, सिल्क वर्म का जो मेल है, वो उस एक मालिक्यूल को भी बहुत दूर से डिटेक्ट कर लेता है।
और फिर वो फीमेल की तरफ जो है वो चला जाता है। That's why इस बॉम्बिकोल को हम सेक्स अट्रैक्टेंट या फेरोमोन भी कहते हैं। तो आज हम यहाँ पर फेरोमोन की एग्जांपल भी सीख रहे हैं कि अगर कोई पूछे कि फेरोमोन की कोई एग्जांपल, तो आप बता सकते हैं कि बॉम्बिकोल जो है वो एक फेरोमोन है जो कि फीमेल सिल्क वर्म जो है वो रिलीज़ करती है अपने मेल को, अपने मेट को अट्रैक्ट करने के लिए, वो उसको एक जो है वो पाथवे जो है वो बताने के लिए। तो ये बेसिकली हमने कीमो रिसेप्शन के हवाले से बात की। यहाँ पर एक डायग्राम जो है वो अटैच की गई है। ये बेसिकली आपको सामने एक हेयर दिखाई दे रहा है, येलो कलर का नहीं, जो ब्राउन कलर का है वो पूरा एक हेयर है, ठीक है। और उस हॉलो हेयर के अंदर बेसिकली न्यूरॉन्स जो है वो मौजूद हैं। अब न्यूरॉन का कौन सा हिस्सा, डेंड्राइट्स मौजूद होते हैं और उसके ऊपर एक छोटा सा पोर है। तो जैसे ही एयर के अंदर मौजूद जो भी केमिकल्स वगैरह होंगे या इसके एटमॉस्फेयर के अंदर जो भी केमिकल्स होंगे, जैसे ही इन डेंड्राइट्स की एंडिंग के साथ लगते हैं तो उससे मैसेज पहुंचता है सेल बॉडीज़ के पास और सेल बॉडी से फिर आगे एक्सोन और फिर एक्सोन से आगे वो मैसेज ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो इस तरीके से जो न्यूरॉन्स हैं ये केमिकल रिसेप्शन के अंदर इन्वॉल्व होते हैं। कीमो रिसेप्शन के अंदर, कीमो रिसेप्शन के बाद हम अब डिस्कस करने जा रहे हैं फोनो रिसेप्टर्स। फोनो रिसेप्टर्स में भी आपके लिए एक नया वर्ड हो, लेकिन याद रखिएगा कि वो रिसेप्टर्स जो साउंड को डिटेक्ट करते हैं, मतलब कि साउंड वाइब्रेशंस को डिटेक्ट करते हैं, उनको हम फोनो रिसेप्टर्स कहते हैं। ये जो फोनो रिसेप्टर्स हैं हमें इंसेक्ट्स के अंदर, अरेक्निड्स के अंदर और सेंटीपीड्स के अंदर भी जो है वो हम ऑब्जर्व कर सकते हैं। सेंटीपीड एक्चुअल में वो कंकोल की तरह के, मतलब कि जो एक्चुअल में कंकोल की टाइप के जो आर्थ्रोपोड्स होते हैं उनको हम सेंटीपीड्स कहते हैं। मतलब इनकी बहुत सी लेग्स वगैरह होती हैं, तो इनके अंदर भी ये फोनो रिसेप्टर्स जो है वो मौजूद होते हैं। अब क्रिकेट्स वगैरह हो गई, ग्रास होपर्स हो गए, सिकाडेस हो गया, ठीक है, इनके अंदर फोनो रिसेप्टर्स जो है वो मौजूद होते हैं और उनको हम टिम्पेनल ऑर्गन या टिम्पेनिक ऑर्गन कहते हैं। अब इसको समझने के लिए हम यहाँ पर सबसे पहले जो है वो एक डायग्राम देख लेते हैं। यहाँ पर ये जो डायग्राम बी है ये बेसिकली एक इंसेक्ट की लेग जो है वो दिखाई हुई है और इस लेग के अंदर छोटी-छोटी जो है वो ओपनिंग्स होती हैं जहाँ से साउंड वाइब्रेशन अंदर एंटर होती है। अब याद रखिएगा कि जो आर्थ्रोपोड्स हैं, ये जो इंसेक्ट्स हैं, इनके कान नहीं होते। बेसिकली इसी तरीके से इनके बॉडी पार्ट्स के ऊपर मौजूद जो जो स्ट्रक्चर्स होते हैं ये साउंड वाइब्रेशन को डिटेक्ट करते हैं और उसके मुताबिक ये फिर अपनी मूवमेंट शो करते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर आपको जो है देखने में मिल रहा है कि यहाँ पर ओपनिंग्स मौजूद हैं जिनको हम टिम्पेनल कैविटीज़ कह रहे हैं, ठीक है। और बड़ी सी डायग्राम के अंदर इसको करके दिखाया हुआ है, अगेन आप ओपनिंग की तरफ देख सकते हैं। तो इन ओपनिंग से साउंड वाइब्रेशन अंदर एंटर होगी। जैसे ही साउंड वाइब्रेशन अंदर एंटर होती है तो अंदर टिम्पेनम मौजूद होती है जो कि एक सेंसरी मेम्ब्रेन है। जैसे ही वो साउंड वाइब्रेशन इन इन टिम्पेनम के साथ टकराती है तो ये टिम्पेनम आगे मैसेज भेजता है सेंसरी न्यूरॉन से, और वो सेंसरी न्यूरॉन फिर आगे मैसेज को कैरी करते हैं और इस तरीके से ये जो आर्थ्रोपोड्स हैं, ये जो इंसेक्ट्स हैं, ये साउंड को जो है वो डिटेक्ट कर पाते हैं।
तो बेसिकली यहाँ पर भी वही बताया गया है कि सेंसरी न्यूरॉन्स जो वो टिम्पैनम के साथ अटैच होते हैं और जैसे ही मतलब कि जो वाइब्रेशंस वगैरह हैं ये इन ओपनिंग के अंदर दाखिल होते हैं तो फिर आगे टिम्पैनम से सेंसरी न्यूरॉन्स के अंदर मैसेज चला जाता है। यहाँ पर नई बात जो मतलब कि एक न्यू पॉइंट आप यहाँ पर देख रहे हैं वो ये है कि उन ओपनिंग का नाम बेसिकली स्लिट सेंस ऑर्गन्स है, ठीक है। तो उन स्लिट सेंस ऑर्गन से जो साउंड वाइब्रेशंस है वो अंदर एंटर होंगी, एंटर होने के साथ टिम्पैनम के साथ टकराएंगे, टिम्पैनम से आगे जो वो सेंसरी न्यूरॉन और इस तरीके से वो मैसेज को कैरी करेंगे। अगर हम सेंटीपीड्स के हवाले से बात करें तो इसके अंदर जो वो टोमोसवेरी ऑर्गन जो है वो मौजूद होते हैं। ये जो ऑर्गन्स ऑफ टोमोसवेरी है ये एक्चुअल में साउंड डिटेक्शन के अंदर हेल्प करते हैं, लेकिन यहाँ पर उन्होंने बताया कि इसकी फिजियोलॉजी के हवाले से अभी स्टडी जारी है तो इसके हवाले से कोई इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हमारे पास मौजूद नहीं है। लेकिन याद रखिएगा कि सेंटीपीड्स के अंदर जो है वो ऑर्गन ऑफ टोमोसवेरी जो है वो मौजूद होते हैं, जो कि एक्चुअल में फोनो रिसेप्टर्स के अंदर आते हैं। तो ये बेसिकली हमने डायग्राम डिस्कस की। अब फोनो रिसेप्टर्स के बाद जो हमारा मेन यहाँ पर एक डिटेल क्वेश्चन बन सकता है वो फोटो रिसेप्टर्स हैं। जैसे कि आप इसके नाम से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि फोटो रिसेप्टर्स ऐसे रिसेप्टर्स जो लाइट सेंसिटिव होंगे, और इन फोटो रिसेप्टर्स के अंदर जो है वो लाइट सेंसिटिव पिगमेंट्स जो है वो मौजूद होते हैं। कौन कौन से पिगमेंट्स हो सकते हैं? कैरोटिनॉइड्स हैं, रेडोप्सिन हैं, ये लाइट को डिटेक्ट करते हैं और आगे जो है वो मैसेज या एक्शन पोटेंशियल जो है वो जनरेट करते हैं। इस फोटो रिसेप्टर के टॉपिक के अंदर हमारे पास मुख्तलिफ जो है वो पॉइंट्स आएंगे, तो हमने इसको पॉइंट बाय पॉइंट जो है वो डिस्कस करना है। सबसे पहले यूग्लीना के हवाले से बताया गया। यूग्लीना को डायरेक्टली हम जो है वो डायग्राम से डिस्कस कर लेते हैं। ये यहाँ पर आपके सामने एक यूग्लीना की डायग्राम जो है वो अटैच की गई है। आप देखें कि जो फ्लैजिला इसका जहाँ पर ख़त्म होता है वहाँ पर फोटो रिसेप्टर्स जो है वो मौजूद हैं। इन फोटो रिसेप्टर्स के अंदर जो है वो एक्चुअल में ग्रेन्यूल्स जो है वो मौजूद होते हैं और उन ग्रेन्यूल्स के अंदर लाइट सेंसिटिव पिगमेंट्स जो है वो मौजूद होते हैं। तो जैसे ही लाइट इन फोटो रिसेप्टर्स के ऊपर, इन ग्रेन्यूल्स के ऊपर जो है वो पड़ती है तो इसके अंदर पिगमेंट जो है वो फिर एक्शन पोटेंशियल जो है वो जनरेट करता है, यानी कि मैसेज एक डेवलप करता है। इसके साथ जो बात समझने वाली है वो ये है कि इनके फोटो रिसेप्टर के एक तरफ स्टिग्मा जो है वो मौजूद होता है। अब स्टिग्मा को हम आई स्पॉट भी कहते हैं। बेसिकली ये यहाँ पर इसको कवर कर रहा होता है एक शील्ड की तरह। सिंपल is that कि ये जो स्टिग्मा ये होता है ये एक्चुअल में इस यूग्लीना को एक तरह से डायरेक्शन दिखाने के लिए होता है, क्योंकि अगर इस यूग्लीना के ऊपर चारों तरफ से लाइट पड़ेगी तो इसको आइडिया नहीं होगा कि किस तरफ जाना है। तो ये जो स्टिग्मा है ये एक तरफ से लाइट को ब्लॉक कर लेता है ताकि इस यूग्लीना को अपनी डायरेक्शन जो है वो लग-, पता करने में जो है वो आसानी हो। तो बेसिकली एक दफ़ा दोबारा बता रहा हूँ कि फ्लैजेला की बेस के ऊपर फोटो रिसेप्टर्स होते हैं, फोटो रिसेप्टर के अंदर ग्रेन्यूल्स जो मौजूद हैं, उन ग्रेन्यूल्स के अंदर लाइट सेंसिटिव पिगमेंट मौजूद है और ये जो फोटो रिसेप्टर्स है इसको एक तरफ से स्टिग्मा ने कवर किया होता है जो कि शील्ड की तरह काम करता है। तो ये बेसिकली जो स्टिग्मा है ये इसको डायरेक्शन ओरिएंटेशन के अंदर क्या करता है, हेल्प करता है। तो इसके अंदर जो ग्रेन्यूल्स होते हैं उसके अंदर कैरोटिनॉइड पिगमेंट्स मौजूद होते हैं जो कि एक्चुअल में लाइट सेंसिटिव है। ये सारी बातें हमने डिस्कस कर ली। उसके बाद एक लाइन के अंदर बताया गया है कि कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जिनकी बॉडी के ऊपर यूनिसेलुलर फोटोरिसेप्टर्स मौजूद होते हैं, मतलब उनकी पूरी बॉडी के ऊपर यूनिसेलुलर फोटोरिसेप्टर बिखरे होते हैं। अब उसके अंदर एग्जाम्पल कौन सी है वो भी लिखी हुई है यहाँ पर, अर्थवर्म है जिसका साइंटिफिक नेम जो है वो लुम्ब्रिकस होता है, मतलब इसका जीनस यहाँ पर लिखा हुआ है। तो अर्थवर्म की जो बॉडी अगर हम देखेंगे तो उसके ऊपर जो है वो यूनिसेलुलर फोटोरिसेप्टर्स मौजूद होते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो अर्थवर्म है उसकी आंखें नहीं हैं, वो अपनी बॉडी के ऊपर मौजूद जो यूनिसेलुलर फोटोरिसेप्टर्स हैं उसके, उससे ही अंदाज़ा लगाता है कि कहाँ पर लाइट ज़्यादा है, कहाँ पर लाइट कम है। तो ये बेसिकली इसका मतलब था। फोटोरिसेप्टर को आगे लेकर चलते हैं जी। अब हम यूनिसेलुलर फोटोरिसेप्टर के बाद बात करने लगे हैं मल्टी सेलुलर फोटोरिसेप्टर की। और मल्टी सेलुलर फोटोरिसेप्टर के अंदर तीन बेसिक टाइप आ जाएंगी, एक ऑसिलस, दूसरा कंपाउंड आई, तीसरा कम्प्लेक्स आई। तो हमने इन तीनों को बारी बारी करके जो है वो सीखना है। सबसे पहले ऑसिलस जो है वो यहाँ पर हमारे पास है, जिसको हम बड़ी आसानी से एक डायग्राम के ज़रिए जो है वो सीख सकते हैं। ये नीचे एक ऑसिलस की जो है वो पिक्चर इमेज जो है वो यहाँ पर अटैच की गई है। ऑसिलस के अंदर क्या होता है, एक छोटा सा कप होता है जिसको यहाँ पर पिगमेंट कप जो है वो बताया गया है। इस पिगमेंट कप के अंदर जो है वो फिर रिसेप्टर्स जो है वो मौजूद होते हैं और उसके साथ जो है यहाँ पर क्या चीज़ मौजूद है, रेटिनुलर, रेटिन्यूलर सेल्स जो है वो मौजूद होते हैं। ये एक्चुअल में लाइट सेंसिटिव सेल्स होते हैं। तो जैसे ही कोई लाइट इन पिगमेंट कप के ऊपर पड़ती हैं तो इन पिगमेंट कप के अंदर जो है वो पिगमेंट्स जो है मौजूद होते हैं और उसके बाद ये लाइट पहुंचती है रेटिन्यूलर सेल्स के पास और फिर इन रेटिन्यूलर सेल्स के अंदर जो है वो चेंजेस आती है, यहाँ पर एक्शन पोटेंशियल डेवलप होता है और उससे मैसेज जो है वो आगे सेंसरी न्यूरॉन के पास चला जाता है। तो बेसिकली इतना सा स्ट्रक्चर है ऑसिलस का। मैं इसको एक दफ़ा दोबारा बता रहा हूँ कि ऑसिलस बेसिकली क्या है, एक स्मॉल कप होता है जिसके अंदर लाइट सेंसिटिव रिसेप्टर्स जो है मौजूद होते हैं और इसके अंदर जो है वो लाइट अब्जॉर्बिंग पिगमेंट्स जो हैं वो वो भी मौजूद होंगे। तो जो लाइट सेंसिटिव सेल्स हैं वो उसको हम रेटिन्यूलर सेल्स जो है वो कहते हैं, जिनके अंदर फोटो सेंसिटिव पिगमेंट्स जो हैं वो मौजूद होते हैं। तो बेसिकली जैसे ही लाइट इनके ऊपर पड़ती है तो इनके अंदर एक्शन पोटेंशियल डेवलप होता है, जिससे आगे सेंसरी न्यूरॉन मैसेज को कैरी करते हैं और बॉडी की तरफ जो है वो ले जाते हैं। फिर जहाँ पर भी उसको जो है वो इंटीग्रेट करना होता है उसके मुताबिक कर लिया जाता है। इसके बारे में सबसे इंपॉर्टेंट बात याद रखिएगा ओसिलस के हवाले से कि ये सिर्फ और सिर्फ लाइट की डायरेक्शन और इंटेंसिटी बताता है। ओसिलस के अंदर कभी भी इमेज नहीं बनेगी।
और ये जो आपको ओसिलस है ये मुख्तलिफ एनिलिड्स के अंदर, मोलस्क के अंदर और मुख्तलिफ आर्थ्रोपोड्स के अंदर ये मौजूद होता है, ये जो ओसिलस वाला स्ट्रक्चर है। तो ओसिलस के बाद जब हम डिस्कस करने जा रहे हैं जो इसकी सेकंड टाइप होती है फोटोरिसेप्टर की, जो मल्टी सेलर फोटोरिसेप्टर की, वो है कंपाउंड आई। कंपाउंड आई को समझने के लिए हम सबसे पहले इसकी पिक्चर देख लेते हैं। आपने अक्सर औकात इंसेक्ट्स को देखा होगा जिसमें सबसे ज़्यादा जो आप ऑब्जर्व कर सकते हैं वो होती है एक हाउस फ्लाई, मक्खी जो होती है। ये एक्चुअल में उसकी आंखों की पिक्चर यहाँ पर यहाँ पर हमने लगाई हुई है। आज हम सीखेंगे कि ये जो इंसेक्ट होता है, ये जो हाउस फ्लाई होती है, एक्चुअल में जो इसकी एक और यानी कि जो दोनों आंखें हैं वो छोटे छोटे यूनिट से मिलके बनी होती हैं। जो आप देख सकते हैं यहाँ पर छोटे छोटे बॉक्सेस हैं। ये जो छोटे छोटे यूनिट हैं, डिस्क्रीट यूनिट, वाज़े जो यूनिट होते हैं, इनको हम ओमाटीडियम कहते हैं। और ये सारे ओमाटीडियम मिलके, थाउजेंड्स ऑफ ओमाटीडियम मिलके तो कंपाउंड आई बनाते हैं, जिसकी वजह से इसका नाम भी यही शो कर रहा है कि एक्चुअल में ये कंपाउंड आईज होती हैं। लेकिन जो इंटरेस्टिंग बात है वो ये है कि हर ओमाटीडियम के साथ अपनी एक सेंसरी न्यूरॉन लगी हुई है। इसका मतलब ये है कि हर ओमाटीडियम अलहदा से एक आंख की तरह बिहेव कर रहा है। जैसे ही उस ओमाटीडियम के ऊपर लाइट पड़ती है या लाइट कम ज़्यादा होती है तो उसमें मैसेज जो है डेवलप होता है। और यही रीज़न है कि मक्खियों को पकड़ना जो है वो बड़ा मुश्किल सा काम होता है, क्योंकि अगर एक जो है वो हाउस फ्लाई पड़ी हुई है जिसकी ज़ाहिर बात है कंपाउंड आई है, वो 360 डिग्री के ऊपर देख सकती है, या मतलब अपने चारों तरफ जो है वो देख सकती है, क्योंकि उसकी जो आई है वो एक्चुअल में कंपाउंड आई है जिसके अंदर थाउजेंड्स ऑफ ओमाटीडियम है। तो ये जो ओमाटीडियम है ये सारे मिलकर काम कर रहे होते हैं। इसका मतलब ये है कि अगर उस आ, मक्खी के सामने थोड़ी सी भी लाइट चेंज होगी, थोड़ा सा भी एक डिफरेंस आता है तो उसको पता चल जाता है कि यहाँ पर कोई ना कोई हरकत हुई है। तो वो इस तरह कैसे मुमकिन है? वो इस वजह से मुमकिन है क्योंकि सारे ओमाटीडियम मिलकर जो है वो काम कर रहे होते हैं और हर ओमाटीडियम के साथ जो है वो अपनी एक सेंसरी न्यूरॉन है जो कि आगे ऑप्टिक नर्व के साथ जुड़ी होते हैं। अब ऑप्टिक नर्व वो नर्व होती है जो कि आई से रिलेटेड ब्रेन के अंदर मैसेजेस पहुंचाती है। तो बेसिकली यहाँ पर याद रखिएगा कि ये जो ओमाटीडियम होते हैं या जो कंपाउंड आई होती है, ये मूवमेंट्स को डिटेक्ट करने में इनको हेल्प करती है और इसके साथ साथ इसके अंदर इमेज भी बनती है। आपने अभी पढ़ा है कि जो ओसिलस होता है उसके अंदर इमेज नहीं बनती, लेकिन ये बाकायदा हमें देख सकते हैं, ये जो कंपाउंड आई है इसके अंदर पूरी एक इमेज, पूरी एक तस्वीर बनती है। और उसके साथ साथ याद रखिएगा कि ये जो कंपाउंड आइज़ है इन ये कलर विजन भी प्रोवाइड करती है, मतलब कि कलर्स के अंदर डिफरेंस भी इनको पता चल जाता है, जिसकी सबसे बेसिक एग्जांपल जो है वो हनी बीज़ की है कि हनी बीज़ के अंदर भी ये कंपाउंड आइज़ मौजूद होती हैं जो कि मुख्तलिफ़ किस्म के फ्लावर्स के जो कलर वगैरह है उसको डिटेक्ट करने के अंदर, उसको लर्न करने के अंदर जो है ये कंपाउंड आइज़ जो है वो हेल्प करती हैं। तो बेसिकली ये जो कंपाउंड आइज़ है इनका जो विजुअल फील्ड है वो काफ़ी ज़्यादा वाइड होता है, मतलब ये 360 के अंदर देख सकती हैं। तो ये बेसिकली हमने सिंपल कंपाउंड आइज़ को यहाँ पर डिस्कस किया।
कंपाउंड आई के बाद जो लास्ट इसमें हमारे पास मल्टी सेलर फोटो रिसेप्टर के अंदर चीज़ है वो एक्चुअल में कम्प्लेक्स आइज़ हैं, जिनको यहाँ पर कम्प्लेक्स कैमरा आइज़ भी कहा गया है। इस पूरे टॉपिक के अंदर, मतलब जो छोटा सा हिस्सा है फोटो रिसेप्टर का, इसके अंदर तीन बातें बताई गई हैं और वो तीनों बातें बहुत ज़रूरी हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर मैंने तीन पैराग्राफ बना लिए हैं। सबसे पहले याद रखिएगा कि जो कम्प्लेक्स कैमरा आइज़ हैं ये स्क्विड के अंदर और ऑक्टोपस के अंदर जो वो इनवर्टिब्रेट्स के अंदर मौजूद होती है। और पूरे एनिमल किंगडम के अंदर सबसे बड़ी जो आई है, जो सबसे बड़ी आंख होती है, वो एक्चुअल में जायंट स्क्विड की है, जिसका डायामीटर 38 सेंटीमीटर हो सकता है। अब याद रखिएगा ये जो इनवर्टिब्रेट है जिसके अंदर ऑक्टोपस आ जाता है, स्क्विड आ जाता है, जिसके हम सिफेलोपोड्स कहते हैं, ठीक है, इनकी आइज़ और हमारी आइज़ मतलब वर्टिब्रेट आइज़ ये आपस में काफ़ी मुशाबत रखती हैं। मतलब कि दोनों के अंदर कॉर्निया मौजूद है, दोनों के अंदर लेंस मौजूद है, दोनों के अंदर रेटिना मौजूद है, दोनों के अंदर सीलरी मसल्स मौजूद हैं। तो स्ट्रक्चर काफ़ी मैच करता है, लेकिन एग्जैक्टली सेम भी नहीं है। इसमें दो डिफरेंसेस हैं जो नीचे वाले दो पैराग्राफ के अंदर हमने डिस्कस किया हुआ है। अच्छा, अब दोनों के अंदर रेटिना का जो अरेंजमेंट है उसमें फ़र्क है। अब क्या फ़र्क है वो ज़रा देख लीजिएगा कि जो सिफेलोपोड की आई का जो रेटिना होता है उसके जो रिसेप्टर्स होते हैं वो लाइट की तरफ होते हैं, और जो हमारी आई का जो रेटिना है उसके जो रिसेप्टर्स होते हैं वो बैक साइड के ऊपर मौजूद होते हैं, रेटिना की बैक साइड के ऊपर। अब इसको आप कैसे समझ सकते हैं? फॉर एग्जांपल आप अपने हाथ की हथेली की तरफ देखें, आपकी जो हाथ की हथेली है ये एक्चुअल में हमने रेटिना को, इसको रेटिना कंसीडर कर लिया, और लेट से जी आपकी जो हाथ की हथेली है, ये जो रेटिना है आपकी पाम वाली जो साइड है, हथेली वाली जो साइड है, इसके ऊपर रिसेप्टर्स मौजूद हैं। अब आप क्या करें कि आप अपनी जो हथेली है वो लाइट की तरफ कर दें, तो ये जो है मतलब कि ये जो अरेंजमेंट है ये एक्चुअल में सिफेलोपोड्स के अंदर होती है कि उनके रेटिना के जो रिसेप्टर्स होते हैं वो लाइट की तरफ होते हैं। अब उसी हाथ को आप उल्टा कर लें, मतलब बैक साइड जो है वो आप रोशनी की तरफ कर दें। ये अरेंजमेंट हमारी है कि हमारे अंदर जो रेटिना है उसके जो रिसेप्टर्स होते हैं वो थोड़े से डीप होते हैं, पीछे की तरफ होते हैं, वो बिल्कुल लाइट की तरफ नहीं होते। तो ये पहला डिफरेंस है कि रेटिना की जो अरेंजमेंट है वो ज़रा सी डिफरेंट होती है। और दू, जो दूसरा डिफरेंस है वो इससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। हमारे अंदर जब आइज़ ने फोकस करना होता है तो मसल्स हमारे लेंस को जो है वो बड़ा या छोटा करते हैं, कि मतलब कि मसल्स जो है वो अपना एक फोर्स लगाते हैं जिसकी वजह से हमारे लेंस की जो स्ट्रक्चर है वो चेंज हो जाती है, जिसकी वजह से हम लाइट को जो है वो उसके हवाले से फोकस कर पाते हैं। लेकिन सिफेलोपोड के अंदर ऐसा नहीं है। सिफेलोपोड के अंदर क्या होता है कि उनकी जो पूरी आई बॉल है, जो पूरा उसका जो अंदर वाली आंख होती है, वो फॉरवर्ड और बैकवर्ड मूव कर सकती है, बिल्कुल एक कैमरे की तरह।
आपने अगर डीएसएलआर कैमरा देखा हो तो जब उसके लेंस को जूम करते हैं तो उसका लेंस बाहर और अंदर की तरफ आता है। सेम इसी तरीके से ये जो ऑक्टोपस वगैरह होती हैं, जब इन्होंने कोई किसी चीज़ को जूम करना होता है तो बाकायदा इनके जो पूरा आई बॉल होता है वो आगे की तरफ और पीछे की तरफ जो है वो मूव करता है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग डिफरेंसेस जो है वो इसके अंदर बताए गए हैं। ये जी यहाँ पर आप जब वो दोनों का कंपैरिजन देख सकते हैं, एक तरफ हमारी आई है जिसको हम वर्टिब्रेट आई कह रहे हैं और दूसरी तरफ ऑक्टोपस की आई है जिसको हम सिफेलोपोड आई भी कह सकते हैं। दोनों के अंदर आईलिड मौजूद हैं, दोनों के अंदर आयरस है, प्यूपिल्स हैं, लेंस हैं, कॉर्निया है, सीलरी मसल्स हैं, ऑप्टिक नर्व सारा कुछ मौजूद है। मैं दोबारा से बताने लगा हूँ कि दोनों के अंदर रेटिना की अरेंजमेंट में थोड़ा डिफरेंस है, कि मतलब कि ऑक्टोपस की जो आई है उसमें रेटिना के सामने की तरफ जो है वो फोटो रिसेप्टर्स जो है वो मौजूद होते हैं, जबकि हमारे रेटिना के थोड़े से डीप जो है वो रिसेप्टर्स जो है वो मौजूद होते हैं। दूसरा हमने देखा कि जब हमारे हमने लाइट पे फोकस करना होता है तो हमारे लेंस की शेप चेंज होती है, जबकि ऑक्टोपस के अंदर वो जो पूरा आई बॉल है वही फॉरवर्ड और बैकवर्ड जो है वो मूव करता है। तो ये बेसिकली हमने फोटो रिसेप्टर्स के हवाले से जो है वो डिस्कस किया। अब जी हमारे पास तीन डेफिनेशन हैं और ये तीनों डेफिनेशंस हमें एज ए बायोलॉजिस्ट पता होने चाहिए। प्रोपियो रिसेप्टर्स कौन से होते हैं? प्रोपियो रिसेप्टर्स को हम स्ट्रेच रिसेप्टर्स भी कहते हैं। ये बेसिकली इंसेक्ट्स के जो जॉइंट्स वगैरह होते हैं, जो उनके लिम्स होते हैं, मतलब कि जो छोटी छोटी टांगें होती हैं, उनके अंदर ये स्ट्रेच रिसेप्टर्स जो है मौजूद हो सकते हैं, जो कि उसके ऊपर लगने वाला जो स्ट्रेच है, जो कंप्रेशन है, जो बेंडिंग है, टेंशन है, फोर्स है, उसको रिसीव करने के अंदर ये प्रोपियो रिसेप्टर्स जो है वो हेल्प करते हैं। Tactile receptors basically touch receptors को भी कहते हैं और ये एपिथेलियल सेल्स की मॉडिफाइड फॉर्म है। इनके साथ सेंसरी न्यूरॉन लगे होते हैं और ये जो टेक्टाइल रिसेप्टर्स हैं ये एक्चुअल में ब्रिस्टल्स के अंदर, स्पाइंस के अंदर, सीटी जो होते हैं, जो छोटी छोटी टांगें होती हैं अर्थवर्म की, ट्यूबरकल्स, ठीक है, ट्यूबरकल्स मतलब कि बॉडी के ऊपर छोटे छोटे उभार हो सकते हैं इंसेक्ट्स की। तो ये सारे जो स्ट्रक्चर्स होते हैं ये एक्चुअल में इसको टच को डिटेक्ट करने के अंदर हेल्प करते हैं, तो इनको हम टेक्टाइल रिसेप्टर्स कहते हैं। थर्मो रिसेप्टर इसका नाम शो कर रहा है कि जो टेम्परेचर चेंजेस को जो है वो रिस्पॉन्ड करेगा उसको हम थर्मो रिसेप्टर्स कहते हैं। एक पैरामीशियम के अंदर भी ये थर्मो रिसेप्टर्स मौजूद हो सकते हैं जो कि उसको वाटर के टेम्परेचर के हवाले से आगाह करते हैं। उसके अलावा कहते हैं कि लीचीज़ जो कि जोंक होती है, टिक्स जिसको हम पिसू कहते हैं, जो बेसिकली गाय भैंसों के अंदर जो है वो होते हैं टिक्स, तो इनके अंदर भी थर्मो रिसेप्टर्स होते हैं जो इनको वार्म ब्लडेड होस्ट की तरफ लेकर जाते हैं। फॉर एग्जांपल लीच अगर पानी के अंदर मौजूद है, आप जब आप जब गुजरेंगे तो आपके ब्लड से जो हीट निकलती है ये उसको डिटेक्ट कर लेती है और फटाफट ये आपकी लेग की तरफ आएगी और उधर अपने दांत गाड़ के तो खून को चूसना शुरू कर देगी। तो बेसिकली ये कि लीच और इन टिक्स के पास भी थर्मो रिसेप्टर्स होते हैं जो इनको इनके होस्ट की तरफ जो कि वार्म ब्लडेड होते हैं उस तरफ लेकर जाते हैं। उसके अलावा जो मुख्तलिफ क्रस्टेशियंस हैं, जिसमें हॉर्सशू क्रैब वगैरह आ जाते हैं, ये भी थर्मल चेंजेस को जो है वो डिटेक्ट करते हैं। तो ये बेसिकली हमने जो है वो आज सेंसरी रिसेप्शन के हवाले से बात की है कि इनवर्टिब्रेट्स के अंदर जो है वो कौन कौन से रिसेप्टर्स जो है मौजूद होते हैं। जो नेक्स्ट हमारा लेक्चर होगा वो इंशाल्लाह वर्टिब्रेट्स के हवाले से होगा। तो इसको आपने अच्छे तरीके से तैयार करना है। जो भी इसमें क्वेश्चन वगैरह होगा आप नीचे कमेंट सेशन में भी पूछ सकते हैं और क्लास के अंदर भी आप पूछ सकते हैं। तो मेरी तरफ से सब लोगों को अल्लाह हाफिज़।